हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ब्लाउज डिज़ाइन बनाना बताऊँगी। तो इसके लिए मैंने पेपर पेस्टिंग, अस्तर और ब्लाउज के कपड़े के लिए कटिंग और मार्किंग कर लिया है। तो मैं आपको इसका नाप दिखाती हूँ। तो जो हमारा ब्लाउज का लेंथ है वो है साढ़े तेरह इंच और हमारी ब्लाउज की साइज़ है वो है छत्तीस इंच और इसका जो कंधा है वो है साढ़े छः इंच का और आर्म होल जो है वो है साढ़े छः इंच का और जो इसका पीछे वाला नेक है वो है दस इंच का। तो आप अपने साइज़ और मेज़रमेंट के हिसाब से कटिंग और मार्किंग कर लीजिएगा। तो अब हम अपने अस्तर वाले कपड़े पे गले के लिए मार्किंग करेंगे। तो इस तरह से हमने ये मटके गले का शेप दिया है। तो आप अपने हिसाब से गला गहरा या कम रख सकते हैं। तो अब हम पेपर पेस्टिंग लेंगे और आधा खोल के इसके ऊपर रखेंगे और पिन लगा देंगे ताकि जो हमारा पेपर पेस्टिंग है वो खिसके नहीं। और जो हमने अस्तर पे गले के लिए मार्किंग किया है, सेम मार्किंग हम पेपर पेस्टिंग पर भी कर देंगे। तो ये हमने मार्किंग कर लिया है। अब इसको दोबारा से फोल्ड करके पिन लगा लेना है और इसको शेप में कटिंग करना है जिस शेप में हमने इस पर मार्किंग किया है। तो ये हमने गले के लिए कटिंग कर दिया है। अब बाहर के साइड एक इंच एक्स्ट्रा और लेके कटिंग कर देना है। तो इसको मैंने अस्तर वाले कपड़े पे पेस्ट कर दिया है, नीचे ब्लाउज के कपड़े को रख दिया है। अब हम शेप में सिलाई लगा लेंगे जिस शेप में हमने पेपर पेस्टिंग को कटिंग किया है। तो पूरे गले में आपको इसी तरह से सिलाई लगा लेना है। तो ये हमने पूरे गले में सिलाई लगा लिया है। अब एक हम कमर वाले साइड पर भी सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे आपको आधा इंच कपड़ा लेके पूरे कमर पे सिलाई लगा लेना है। तो ये हमने नीचे भी सिलाई लगा दिया है। अब हम पिन को हटा देंगे और सिलाई के बाहर आधा इंच कपड़ा छोड़ के बाकी कपड़े की कटिंग करेंगे और इसमें छोटे छोटे कट्स लगा देंगे। तो ये हमने पूरे गले में कट्स लगा दिया। अब इसको फिटिंग वाले साइड से हम सीधा कर लेंगे। तो जब ये हमारा सीधा हो जाएगा तो इसके ऊपर एक हम फिनिशिंग का सिलाई डाल देंगे ताकि जो हमारा पेपर पेस्टिंग, अस्तर और ब्लाउज का कपड़ा है एक साथ अच्छे से फिक्स हो जाए और हमारे गले में फिनिशिंग आ जाए। तो आपको देखिए पूरे गले में किनारे किनारे पे फिनिशिंग वाला सिलाई लगा लेना है। तो इस तरह से आपको कपड़े को बराबर रखते हुए पूरे गले में फिनिशिंग वाला सिलाई लगा लेना है। तो ये हमने पूरे गले में फिनिशिंग वाला सिलाई लगा दिया है। और उसके बाद एक हम पट्टी लेंगे जिसकी चौड़ाई दो इंच की होगी। तो दोनों साइड से इस कपड़े को आधा आधा फोल्ड करना है और बीच से फोल्ड करके और इसके ऊपर आपको सिलाई लगाते जाना है। तो इस तरह से आपको एक पट्टी बना लेना है। तो ये हमने पट्टी बना के इस पर आयरन लगा दिया है। अब हम एक पेपर लेंगे और ये जो हमारा ब्लाउज है इसको हम लेंगे और इसके ऊपर रखेंगे और इस पर जिस तरह से ये हमारा गला है उसी त, उसी शेप में आपको मार्किंग करना है। तो आप पेन या चौक कैसे भी मार्किंग कर सकते हैं। तो अब मैं बताती हूँ कि आपको कहाँ तक मार्किंग करना है। तो दोनों साइड से आपको पाँच पाँच इंच पे इस तरह से मार्किंग करना है। दोनों साइड से सेम हम मेजरमेंट पे मार्किंग कर देंगे। तो ये हमने गले के लिए मार्किंग कर दिया है। अब हम पट्टी को इसके ऊपर इस तरह से मेजरमेंट लेके और काट लेंगे। तो ऐसे आपको चार पट्टी कट करना है। तो देखिए इस तरह से हम चार पट्टी को कट कर लेंगे और इन पट्टियों को इसके ऊपर हम इस तरह से रखेंगे। तो देख लीजिए, बस आप लोग देख लीजिए किस तरह से लगाना है और वैसे ही आपको पट्टी को लगा के फिक्स कर लेना है। तो इस तरह इसी शेप में हमारा पट्टी लगेगा। तो अब इसके ऊपर हम एक सिलाई लगा लेंगे ताकि जो ये हमारा पट्टी है फिक्स हो जाए। तो अब इस पर हम सिलाई लगा लेंगे।
तो इस तरह से सिलाई लगा के आपको पट्टी को फिक्स कर लेना है। तो ये हमने पट्टी को फिक्स कर लिया है। अब इसको हम अपने गले में लगाएँगे। तो इसको अपने ब्लाउज के ऊपर रख के और आपको पिन से एक दो जगह ऐसे सिक्योर कर देना है ताकि जब हम इसको सिलेंगे तो ये खिसके नहीं तो आपको दो तीन जगह पिन लगा सकते हैं। तो ये हमने पिन लगा दिया है। अब इसके ऊपर हम इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगा के आपको फिक्स कर लेना है। तो ये हमने सिलाई लगा के फिक्स कर लिया है। अब जो हमारा पेपर है इसको हम अलग कर देंगे। तो ये हमने पेपर को अलग कर लिया। वो एक और हम पट्टी लेंगे जिसकी चौड़ाई तीन इंच की होगी। तो इस पर आपको फोल्ड करते हुए बीच से सिलाई लगाते जाना है। तो पूरे पट्टी पे आपको किनारे पे सिलाई लगाते जाना है। तो ये हमने पट्टी पे सिलाई लगा दिया है। अब इसको हम सीधा करेंगे। तो आप चाहें तो सुई धागे की हेल्प से सीधा कर सकते हैं। तो ये मो, मोटी पट्टी है तो ये हमारे कैंची की हेल्प से सीधा हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से इस कपड़े को, इस पट्टी को आपको सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद इस पर आयरन लगा लेना है और आयरन लगाने के बाद इसमें आपको आधे आधे इंच का प्लेट बनाना है और बीच से सिलाई लगाना है। तो देखिए आपको एकदम मैं प्लेट बना के दिखा दे रही हूँ। तो आपको सेम मेजरमेंट से पूरे पट्टी में आपको प्लेट भरना है आधे आधे इंच का। तो इस तरह से मैं आपको एक दो दिखा देती हूँ। बाकी आपको और ये जो हमारा फ्रिल रहेगा वो हमारे गले के लेंथ के बराबर रहेगा। जितना आपके गले में यूज़ होगा उतना आपको लंबा इस फ्रिल को बनाना है। तो इस तरह से देखिए आपको बिल्कुल बराबर बराबर आधे आधे इंच की इसमें प्लेट बनाना है पूरे पट्टी में। तो ये हमने पूरे पट्टी में प्लेट को बना लिया है। अब इसको हम अपने गले में लगाएँगे। तो इस तरह से आपको बिल्कुल शेप में गले में अपने फिक्स कर लेना है। तो ये हमने इसको फिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें आपको मोतियों से डिज़ाइन बनाना बताऊंगी। तो अब हम मोती ले लेंगे और इसका एक कॉर्नर को इस तरह से फोल्ड करेंगे और नीचे के साइड से सुई को लाएंगे और फिर इसका दूसरा कॉर्नर फोल्ड करते हुए ऊपर के साइड से मोती को टाक के इसको नीचे के साइड ले जाएंगे। तो अब ऐसे ही आपको रिपीट करते हुए पूरे गले में डिज़ाइन को बना लेना है। तो मैं आपको दो तीन दिखा देती हूँ, आपको ऐसे ही बना लेना है। साथ ही साथ अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं नेक्स्ट वीडियो आपको किस तरह की चाहिए और ये डिज़ाइन आपको कैसा लगा ये भी आप लोग बता दीजिएगा। तो इसमें मैंने हैंडमेड फ्लावर लगा के कंप्लीट कर लिया। फ्लावर की वीडियो कल मेरे चैनल पर मिल जाएगी। And thank you so much friends for watching my videos.